हलो दोस्तों मेरा नाम जमन और आप देख रहे हैं टे की जमन यूट्यूब चैनल तो गाइस कई बार आप लोग साथ ऐसा हुआ होगा आप लोग किसी बीतरह का कोई भी भाड़काओ लाइंग्वेज में पोस्ट नहीं करते होंगे किसी बीतरह का फेस्बुक में वाइलेंस कर देता है ऐसा हमारे साथ भी हुआ है किसी बीतरह का कोई वाइलेंस सामने नहीं की नहीं आप ने किया लेकिन तब भी बिना कारण के फेस्बुक अकॉन डिसिबल कर देता है डिसिबल तो हो जाता है लेकिन उसके साथ साथ फेस्बुक नहीं आपके नंबर इमेल पर किसी फिर आप लोग क्या करते हैं कि उसको छोड़ देते हो नही डम बनानी लग जाते हो इन गलती है यहाँ पर आइसा आप लोग को नहीं करना है कही बार ये बहुक को नहीं करना है जोड़ें जैब फेस्बुट काण • ब्रूबर्ट करते हो अपनी परिशानी बताते हो लेकिन एक महीना, दो महीना, तीन महीना होने के वाजूद भी आपका एकॉन नहीं खुलता है, ठीक है, यह जितनी सारी जो प्रोब्लम जो मैंने फेस की है, जो मैंने लोगों को देखा, जितनी सारी कंप्लेन आई है, मैंने इसका पूरी पूरी चाहे आपने वाइलेंस किया हो, दम लीगल तरीका से, लीगल तरीका से, दम 100% वर्किंग तरीका से मैं आपको बता रहा हूं, 100% आपका अकाउंट चुटकियों में खुल जागा, जी गैस, 100% आपका अकाउंट चुटकियों में खुल जागा, यह वीडियो को आप सुरू देखते हैं तो दोस्तों ये वीडियो बहुत ही ध्यान से देखिए अगा ठीक और ये प्रोसेस आप अपने PC और फोन दोनों से कर सकते फोन में आपको Chrome ब्रॉजर आपन करना है और उसको Desktop Mode में कर लेना है और फिर आपको इसी तरह से Facebook खुलना है Facebook खुलने के बाद दिखिए मैंने अपना email और password यहाँ पर save रखा है ठीक है मतलब मेरा icon disabled हो चुका है चलिए हम login करते है ठीक है login जैसे मैंने किया तो यहाँ पर show करता है your account has been disabled ठीक है अब क्या करना है थोड़ो यहाँ पर आपको ध्यान देना है यह page को आपको खुला ही रखना है ठीक है काटना नहीं है नहीं log out करना है इसके बाद directly आपको new window page खुलना है इस लिंग को और हम लोग खोलेंगे खुलने को बाद यहाँ पर सबसे पहला जो form आता है contact form यह कि आपको यहाँ पर अपना ID submit करने के लिए बोलता है एक बाद और आप लोग का जो दिमाग में जो doubt क्लियर कर देते हैं माल लेजिए कि आपका जो ID है वह Facebook में रहान नाम से और आपका अधार काड में कुछ और नाम है बिल्कुल टेंशन मत देखिए एक as upload हो गया है दूसरा बहले है अभी अप story करें लोगे पीछे का ही अगे का मゃ ने कर दिया कि पीछे का कर रहा हूं देखे पीछे का भी upload मैं कर रहा हूँ एक चीज और रख एक चीज और आपको और ध्यान की बात है जब आप अधाल काट का फोटो लेते न कोसिस करें दम किलियर आए आगे पीछे दोनों का दम किलियर होना चाहिए किसी पर तरह कोई बलर ना हो तो देखे आगे और पीछे दोनों का जो मैंने यहाँ पर upload कर दिया है उसके बाद यहाँ पर आपको simply send में किलिक करना है ठीक है देखे यहाँ पर क्या बोड़ रहा है thanks for contacting facebook you should receive an email response shortly यह बोलता है ठीक है लेकिन email हुआ अगर कुछ आता नहीं इसके बाद आपको simply okay कर देना है इसके बाद कुछ नहीं करना है यह हो गया पहला process ठीक है और आपको जो page जो मैंने यहाँ पर खुलवा के रखा है इसको काटना नहीं है ठीक है इसको खुला ही रहने देना अपने ब्रॉजर में जाके यहाँ पर इसको paste कर देंगे इस तरह से हो गया ना उसके बाद आपको क्या करना है देखिए यहां पर क्या लिखा हुआ my personal account was disabled उसके बाद आपका जो facebook में नाम है आप वही नाम डाले जो आपका facebook में है बिल्कुल tension मत लीजे यहाँ पर हम डाल देते हैं रहान ठीक है ना मैं यहाँ पर आपको समझाने तोर पर यहाँ पर लिख देते हैं जहरा चलिए जहरा लिख देते हैं ठीक है ना क्योंकि यह जो आईडी जो जो हमी submit कर रहा हूं यह जहरा नाम से हैं तो यहाँ पर मैंने जहरा कर दिया उसके बाद आपका जो भी facebook में नाम आप वही डाले आपका full है तो full नाम डाले अगर short है तो short नाम डाले फिर यहाँ भी आपको ID submit करना है वही ID ठीक है आप यहाँ भी submit करें एक आगे का मैंने डाल दिया देखे मैं आगे का डाल रहा हूं अभी देखे एक part हो गया दूसरा part भी डालते हैं पीछे का चलिए मैंने पीछे का भ कोई भी नाम हो वह फर्क बिल्कुल नहीं पड़ता है बस आप original ID submit कर रहे हो यह सबसे बड़ी बात होती ही Facebook के लिए और manually check नहीं हो टोटली detect होता है system detect करता कि अधार fake है या original है देखिए Facebook में नाम जहरा है और अधार कार में कुछ है ठीक है ना जैसे मैंने का आप female है तो female का ID चाहिए अगर mail है अगर Facebook में mail ID तो mail का अधार कार चाहिए चलिए इसको भी हम send कर देते हैं देखिए send कर दिया और यहां भी यह भी कह रहा है कि transfer contacting Facebook अब आप shortly email receive करोगे इस इसके बाद फिर हम इस page को close कर देंगे ठीक है ना फिर हम तीसरे link में जाएंगे यहां पर एक और link है Facebook disabled eligibility इस contact link में जाएंगे देखो यह वाला हमें यह link में जाएंगे इसको हम copy कर लेते हैं यह last link है है ना इसको copy करने के बाद फिर हम new window page खोलेंगे और इसको paste करेंगे और रखना है जो देना है जो आपके Facebook में जैसे नाम Facebook में जहरा है ठीक है ना आपका Facebook में नाम जहरा है और अधार कार में दूसरा नाम है जैसे असमीना है या रिहाना है कोई भी अधार कार में जैसे मालीज आपका Facebook में नाम रिहान और अधार कार में जमन है तब भी दो लेकि data Burd में यादरो कि आप वही data ड़ले जो आपके Facebook में जो आधार कार में नहीं है वो में डर नहीं करता वह डालो चलो और यहां पर Facebook80 डाल देते हैं अधार कार जिसे मतलब नहीं है इसको ठीक है यहाँ पर डाल देते हैं उилась 1993 और और यहां पर हो गया December, और यहां पर हो गया 17 हो गया, अब यहां पर आपको क्या पो रहा है, क्या आप अपने additional information दीजिए, क्या आपका एकाउन disabled की हुआ है, जैसा कि मैंने आपको कहा, कि बिना reason, बिना कारण के एकाउन disabled हुआ है, अब Facebook को हम क्या बोलें, तो मैंने script तैयार करके रखा है, जो हम लोग Facebook को भेजेंगे, क्या क्या करना है, तो देखो यहां पर, सबसे पहले चीज, बहुत ध्यान से रखो, यह process आपको स्रीप, तीसरे वाले form में करना है, इस वाले contact link में करना है, और क्या का Facebook को बोलना है, हाई Facebook, मेरा नाम, मेरा real नाम, असमीना खात है, Facebook में, समझी है, दोस्तों, मैं अच्छे से पढ़के बता रहा हूँ, हाई Facebook मेरा real नाम, असमीना है, और मेरा nickname जाहरा, जो मेरा Facebook प्रोफाइल में नेम है, आपने मेरा icon बिना current के disable कर दिया, जबकि वहां पर कोई भी गल्ती नहीं थी, किसी भी तरह कोई violence नहीं है, लेक कर सकती, contact नहीं कर सकती, बहुत problem हो रही है, उसके बद फिर आपको क्या करना है, यहाँ पर लिखना है, I am sending you my identity proof via Google Drive, तो आपको क्या करना है, एक अधार काट के एक आगे और पीछे Google Drive में अपलोड करके, उसका link आपको इसी तरह से जैसे मैं ने यहाँ पर दिया है, यह Google Drive कर लिंक, ताके वो खोल के चेक कर कहां इसकी आइडिया औरिजनल है, उसके बाद फिर आपको अपने Facebook का email, अगर आपका Facebook email से बना हो तो email दीजी, अगर आपका number से बना हुआ है, तो सिर्प number दीजी, उसके बाद यह पूरा message को, आर एक बात और एक बात और, यहाँ पर my real name इस असमीना लिखा हो और तो आप यहाँ पर अपना नाम डाल दीजे, real name, जो आपके अधार कार्ड में है, और जो आपका Facebook में नाम है, माइनिक, माइनिक नेमी जहरा on Facebook, जहरा को अटा कि आप आपका जो नाम Facebook में वो डाल दे, ठीक है, समझ गए ने पूरी बात को, उसक आप इसको directly इसको copy कर लीजे, control A से मैंने copy कर लिया, उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको यहाँ पर paste कर देंगे, paste करने के बाद, paste करने के बाद directly हम कुछ नहीं करेंगे, इसको हम क्या कर देंगे, अच्छा email मेरा ये था ना, 1 minute email सही email डाल देते हैं, मेरा email ये था, एक सेकं find IGT jobs to 3 address, है ना, और चलिए, इसके बाद मैंने यहाँ से phone हटा दिया, क्योंकि मेरा email से मैंने number नहीं दिया है, अब क्या करना है, इतना करने के वाजूद दोस्तों, आपको simply send में click कर देना है, send में click करने के बाद, अब आपको एक बात हमेशा याद रखना है, देखे, इस मैंने खुला रखा आभी तक मैंने नहीं काटा है, अब आपको क्या करना है, एक बार इसको page को refresh कर दो, refresh करने बाद इसको आप logout कर दो, ठीक है ना, logout कर दो, logout करने बाद आपको wait करना है, 48 hours का, और 48 घंटे का आपको wait करना है, और 40 घंटे के अंदर में फूल गरेंटी है दा मेरा चैलेंज है आपका एकॉन 100% खुल जाएगा क्योंकि मैंने अभी तक इसे से 10 से 20 एकॉन खोले है ठीक है कैई सारे लोगों ने मुझे से कॉन्टेक्ट किये कितने लोगों का मैंने कॉन खुला है हमारा का मैंने खोला है एक बात हम इसे याद रहा किसी बी तरह का कोई भी VPN वगरा यूझ नहीं करना है Country चेंज नहीं करना है इंप की लोकेसन चेंज नहीं करना है तो कोई मैने जतना काम किया दिकव मैंने YouTube यदी कोई से नीचे हमारा ठीक है आप इसी तरह से करो आप माल लो माल लो अगर आप 40 घंटे के वाजूद भी कुछ प्रॉब्लम होता है कुछ नहीं खुलता है तो गैज फिर आप ट्राइक करते रहो दम उसी तरह से ट्राइक करते रहो मैं फिर समझाते तो हूँ अगर आप एक फ्रीमेल हो आपका फ करता है अगर फेक है तो उसको रहने देता है समझगे ना बात को तो यह बहुत अच्छा तरीका इसा किसी ने नहीं बताया होगा विए यह वीडियो को जादा जादा शेयर करो भाई कमें कर वीडियो में और हमारे चैनल को सपोर्ट करो वीडियो देखने के लिए बहुत कर दो